Hello guys, welcome back to another video. और एक और शानदार वीडियो लेके मैं आ गया हूं आपके सामने और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सोलर्स के ऊपर। जी हाँ दोस्तों, ये वीडियो उन लोगों के लिए है जो कि solar इंडस्ट्रीज़ रन करते हैं या जो solar इंडस्ट्री बिजनेसेस में हैं। तो सबसे बड़ी और मेजर जो प्रॉब्लम है उनके बारे में हम बात करेंगे, कैसे आप you know अच्छा खासा अपने business को ग्रो कर सकते हैं, ये सब हम बात करेंगे। तीन ऐसी प्रॉब्लम के बारे में बात करेंगे जो हर business ओनर को आती है, स्पेशली अगर solar की बात करें, solar बिजनेसेस में भी ये सेम टू सेम प्रॉब्लम्स आती है, उनको हम कैसे रेक्टिफाई करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं marketing की। गाइस लेट्स अंडरस्टैंड कि आप marketing अगर कर रहे हैं, सबसे पहले तो ये बात करते हैं कि आप marketing कहाँ पे कर रहे हैं। क्या आप उस जगह marketing कर रहे हैं जहाँ पे आपकी ऑडियंस या आपका बायर है? लेट से आपने एक पेपर में ऐड दे दिया, फुल पेज ऐड दे दिया, पाँच लाख रुपए का एक ऐड दे दिया, तो क्या उससे आपको उतने कस्टमर मिल रहे हैं? आपको क्या लगता है कि पाँच लाख रुपए का जो ऐड रन हो रहा है या, या एक लाख रुपए का ऐड रन हो रहा है, पेपर ऐड रन हो रहा है, उससे आपको कितनी आर ओ आई आ सकती है, सब आपको सोचना है। क्या मैं एक लाख रुपए से दस लाख रुपए का business कर सकता हूँ? मैं ऐसी कोई marketing अप्लाई कर सकता हूँ क्या, ऐसी कोई marketing कर सकता हूँ क्या? ये भी आपको समझना बहुत ज़रूरी है। बेसिकली मेरा, मेरा कहने का मतलब है कि marketing सोर्स को प्रॉपरली मैनेज करना बहुत ज़रूरी है। आप किस marketing सोर्स में कितना पैसा लगा रहे हैं ये भी बहुत ज़रूरी है, राइट। आप ऐसे marketing सोर्स में पैसा लगा रहे हैं जहाँ पे आपको रिस्पॉन्स ही नहीं आ रहे हैं, जहाँ पे आपको leads ही नहीं आ रही हैं, जहाँ से आपको कन्वर्जन ही नहीं है, आपका वो पूरा का पूरा पैसा बर्बाद हो जाएगा, ठीक है। तो ये सब ट्रैक करना बहुत ज़रूरी है कि आपको पेपर में ऐड लगाना चाहिए, मतलब आपको ऑफलाइन एड्स रन करना चाहिए, ऑफलाइन marketing करना चाहिए, ऑनलाइन marketing करना चाहिए। ऑनलाइन marketing में आप कैसे ट्रैक कर रहे हैं चीज़ों को, ठीक है, ये सब हम marketing automation के थ्रू समझेंगे। दूसरा होता है आपकी sales की टीम जो है, आप अपनी sales को कैसे मैनेज कर रहे हैं, आपकी sales की टीम को कैसे मैनेज कर रहे हैं, followups कैसे मैनेज कर रहे हैं, आप sales की टीम टाइमली आपके लिए काम कर रही है, फेक क्लेम्स तो नहीं आ रहे हैं आपके पास, फील्ड पर जा रहे हैं तो गलत क्लेम तो नहीं लगा रहे हैं, गलत तरीके से तो वो कन्वेंस को नहीं डाल रहे हैं। बहुत सारी चीज़ें होती हैं जब हम इस तरीके की इंडस्ट्री में रन करते हैं तो जो फिज़िकल वर्क होता है, जो मैन पावर होती है, हो सकता है वो आपको वो प्रॉपरली सपोर्ट नहीं कर रही है या आप उनको प्रॉपरली मैनेज नहीं कर पाते, तो वो सब आप कैसे कर सकते हैं, ठीक है। कोटेशन हुआ आपका, you know followups हुए, आपके पास जो leads आ रही है वो आप कैसे अपनी टीम को एलोकेट कर रहे हैं, टाइमली कैसे एलोकेट कर रहे हैं, क्या वो टीम उन leads के ऊपर प्रॉपर followups और या डिटेल्स अपडेट कर रही है नहीं कर रही है, ये सब हम समझेंगे। इसके अलावा leads, अब leads लाइफलाइन होती है हर business की, और leads लाइफलाइन तो होती है बट कन्वर्जन होना बहुत ज़रूरी है। अगर leads आपके पास आ रही है, आपके पास एक लाख लीड आ गई है और एक परसेंट भी लीड कन्वर्ट नहीं हो रही है, तो भी एक बहुत बड़ा सरदर्द है, बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। तो leads को प्रॉपरली कैसे मैनेज कर रहे हो, कोई लीड लीकेज तो नहीं है, मतलब जो लीड आपके पास आ रही है आप उसको प्रॉपरली मैनेज कर पा रहे हो नहीं कर पा रहे हो, उसकी वैल्यू ट्रैक कर पा रहे हो, उसके फॉलोअप्स आप प्रॉपर मैनेज कर पा रहे हो, वो लीड टाइमली एलोकेट हो रही है नहीं हो रही है, नो उसका अगर कोई फॉलोअप है तो उस फॉलोअप पे आप किस तरीके से एक्शंस ले रहे हो, आप फॉलोअप कैलेंडर मैनेज कर रहे हो नहीं कर रहे हो, आप sales की ट्रैकिंग कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो, आप एम्प्लॉय की परफॉर्मेंस को ट्रैक कर रहे हो नहीं कर रहे हो।
ये सब हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। ये वीडियो थोड़ा बड़ा होगा, आप डिटेल में समझिए कि कैसे ये सब होता है। तीन पार्ट में आ, मैं आपको डिटेल में बताऊंगा इस पूरे वीडियो में एक सिस्टम के थ्रू, और बाद में आप चाहें तो इसको इम्प्लीमेंट भी कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल सा सिस्टम है, इसकी आपको ट्रेनिंग भी मिल जाएगी कैसे आपको इम्प्लीमेंट करना है, किस तरीके से आपको इसको यूज़ करना चाहिए। ठीक है, तो पहले ये पूरा वीडियो देखिए, इसके बाद अगर आपको लगता है कि यूज़फुल है तो फिर आप हमारे नीचे दिए हुए नंबर्स पे कॉल कर सकते हैं या बात कर सकते हैं।
तो मैं यहाँ पर आ गया हूँ। अगर आप एक business ओनर है तो प्लीज़ ये वीडियो पूरा देखिए, बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो मैंने बनाया है ये। ठीक है, तो लेट्स अंडरस्टैंड सबसे पहले कि अगर हम एक business ओनर हैं और एक हम अगर startup है तो हमें अपने ब्रांड को प्रमोट करने के लिए या हमें हमारे प्रोडक्ट एंड सर्विसेज को प्रमोट करने के लिए हमें marketing पे काम करना होगा। marketing का मतलब सिंपल अगर हम वर्ड्स में बात करें कि हमें एड्स को दिखाना होगा, हमें एड्स रन करने होंगे हमारी टारगेटेड ऑडियंस को। ठीक है, अब जब हम ये एड्स रन करते हैं तो डेफिनेटली हमें marketing का सहारा लेना पड़ेगा। ठीक है, तो marketing जो ट्रेडिशनल marketing होती थी अगर हम उस तरीके से काम करेंगे तो डेफिनेटली अभी उस तरीके की marketing इफेक्टिव नहीं है। ठीक है, बिलीव मी। तो लेट्स अंडरस्टैंड किस तरीके की marketing होती है। देखो, दो तरीके की marketing होती है, चाहे वो ऑफलाइन हो या ऑनलाइन हो, depending upon product and services हम किस तरीके की ऑडियंस को टारगेट कर रहे हैं उस तरीके से आप ऑनलाइन एंड ऑफलाइन marketing करते हैं। तो लेट्स अंडरस्टैंड अगर हम ऑनलाइन marketing करते हैं तो हम कहाँ कहाँ पे पैसा लगाते हैं। तो जैसे कि आपकी वेबसाइट है, लैंडिंग पेजेस हैं, आप ऑनलाइन एड रन करते हैं, फेसबुक, गूगल, इंस्टाग्राम, देन आप लोकल लिस्टिंग करते हैं, फिर आप B to B market place में पैसा लगाते हैं। B to B market place से अगर मैं बात करूँ तो जैसे कि आपने पेड अगर you know subscription ले रखे हैं just dial India mart, trade India के, या हम इंडस्ट्री वाइज बात करें तो आपने 99 एकर्स और मैजिक ब्रेक और कार देखो, इन सब चीज़ों के you know आपने सब्सक्रिप्शन ले रखे हैं। तो ये B to B market place होते हैं जहाँ पे लोग पैसा लगाते हैं और अपने प्रोडक्ट को मार्केट करके वहाँ से leads को जनरेट करने की कोशिश करते हैं। फिर डिजिटल marketing है, social media marketing, email marketing, video marketing and affiliate marketing. तो ये ऑनलाइन marketing है। अगर हम इसी तरह ऑफलाइन की बात करें तो आप पेपर में ऐड देते हो, प्रिंट मीडिया में ऐड देते हो, होर्डिंग्स में ऐड आप लगाते हो, डिजिटल बिल बोर्ड एंड नेटवर्किंग करते हो, कोल्ड कॉलिंग करते हो, टी वी एफ एम पे एड रन करते हो, टेली कॉलर के थ्रू कॉल करवाते हो। अब अगर हम इन सब चीज़ों को अगर अच्छे से समझें कि अगर हम इन सब marketing सोर्सेज को यूज़ कर रहे हैं, क्या आपसे मैं एक सवाल पूछूं कि क्या आप ट्रैक कर सकते हो कि आपने कितना पैसा होर्डिंग पे लगाया और वहाँ से कितना आर ओ आई आया, या आपकी वेबसाइट पे कितना ट्रैफिक आया, उसमें से कितनी लीड आपने कन्वर्ट कर ली, या आपने फेसबुक पे आपके पास 100 लीड आई हैं लेकिन उसमें से कितनी कन्वर्ट हो गई, कितनी पेंडिंग है, कितनी के followups ड्यू हैं। तो बेसिकली जो भी आप marketing कर रहे हो, जो भी आप marketing के सोर्सेज में पैसा लगा रहे हो, आप उनको ट्रैक नहीं कर पा रहे हो, राइट। तो ट्रैकिंग का मतलब ये है कि मैं ये समझ सकूं कि मेरे को फेसबुक और गूगल एड्स में ज़्यादा पैसा लगाना चाहिए, मेरे को इंस्टाग्राम एड्स में ज़्यादा पैसा लगाना चाहिए, मेरे को sales team ज़्यादा हायर करना चाहिए जो मार्केट में जाके मेरे प्रोडक्ट एंड सर्विसेज को सेल कर सके, मेरे को ऐसे सोर्सेज में पैसा लगाना चाहिए जहाँ से मेरे को ज़्यादा रेवेन्यू आए, ज़्यादा मेरा आर आए। तो इसको ट्रैक करना बहुत ज़रूरी है। तो अगर आप इस तरीके के सिस्टम को एक्वायर करना चाहते हो कि यार आपके पास एक ऐसा सिस्टम आ जाए जिसके थ्रू आप marketing सोर्सेज को ट्रैक कर सको कि कौन सा marketing सोर्स आपको बेटर परफॉर्मेंस दे रहा है, सो that आप उस पर ज़्यादा पैसा लगा सको और बाकी के जो भी अदर एक्सपेंसेस है marketing से रिलेटेड वो सब बंद कर सको। तो इस टूल के थ्रू आप ये सब ट्रैक कर सकते हो, जो भी आपकी marketing के सोर्सेज से आप कनेक्ट कर सकते हो, एंड वो चाहे ऑफलाइन है वो चाहे ऑनलाइन है, आप सबको कनेक्ट कर सकते हो। आप इवन मैं एक बहुत सिंपल बात बताता हूँ कि अगर आप एक रियल एस्टेट ब्रोकर हो, आप एक एक कैनोपी पे काम करते हो, एक स्टॉल लगा के आप डेटा कैप्चर कर रहे हो, वो भी आप इसके थ्रू कनेक्ट कर सकते हो, कैप्चर कर सकते हो, ठीक है। उसके ऊपर ऑटोमेशन ट्रिगर कर सकते हो, ठीक है। तो किसी भी तरीके का marketing सोर्स है, आप मॉल में कहीं डेटा कैप्चर करते हो, आप किसी भी तरीके का डेटा कैप्चर कर रहे हो, किसी भी तरीके की marketing कर रहे हो, तो उसके लिए marketing सोर्स ऑटोमेशन बहुत ज़रूरी है, वो आप इसके थ्रू कर सकते हो, ठीक है। आपका होगा क्या उन सब चीज़ों से कि आपका जो डेटा है वो पूरा स्ट्रीमलाइन हो जाएगा। यू कैन ट्रैक कि मेरे को फेसबुक से कितनी लीड आई, कितनी क्लोज हो गई, कितनी ओपन है, गूगल से कितनी लीड आई, वहाँ से कितना कन्वर्जन आया, ये सब आप ट्रैक कर सकते हो। ये लीड किसके पास है, ये सब आप marketing automation के थ्रू कर सकते हो। दूसरा, आप अब marketing तो कर रहे हो, लेकिन how you are capturing the data, are you using the traditional method? जो पुरानी ट्रेडिशनल मेथड होती थी, सॉरी, अगर आप वो सारी ट्रेडिशनल मेथड यूज़ करके डेटा कैप्चर कर रहे हैं, लेट्स से आप अभी भी एक्सेल पे डेटा मेंटेन करते हैं या रजिस्टर पेपर कॉपी पे, मैं अभी बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशन से मिलता हूँ और बात करता हूँ तो मैं देखता हूँ कि स्टिल दे आर मैनेजिंग, जो भी वॉक इन हो रही है उनकी वो पेपर पे लिख लेते हैं या डायरी में लिख लेते हैं या रजिस्टर में लिख लेते हैं, और एक टाइम के बाद वो भूल जाते हैं कि उसका फॉलोअप भी लेना है नहीं लेना, इवन उस बंदे ने इंटरेस्ट शो करा है या नहीं करा है, वो भूल जाते हैं, ठीक है। तो अगर ट्रेडिशनल मेथड आप यूज़ कर रहे हो तो हंड्रेड परसेंट आपको प्रॉब्लम होने वाली है। तो मेरा सवाल है, do you use any lead magnet? अब लीड मैग्नेट क्या होता है उसके बारे में हम थोड़ा बात कर लेते हैं कि लीड मैग्नेट क्या होता है और लीड मैग्नेट क्यों ज़रूरी है। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे कि मैं आपको अगर एक ऐसा कुछ टूल दे दूँ जिसके थ्रू आप क्यू आर कोड से डेटा कैप्चर कर लो। बहुत सारे लोग होते हैं जिनकी प्रोडक्ट एंड सर्विसेज होती हैं, उसके ऊपर अगर आप एक छोटा सा क्यू आर कोड आपने कहीं लगा दिया, आपकी वेबसाइट पर आपने क्यू आर कोड लगा दिया, आपने अपनी कैनोपी पे क्यू आर कोड लगा दिया, एंड आप सिंपली उसको स्कैन करके डेटा कैप्चर कर सकते हो। मैंने देखा है बहुत सारे बड़े बड़े फुल पेज के ऐड आते हैं, बट उसके अंदर कहीं भी कोई लीड मैग्नेट नहीं होता है। लीड मैग्नेट का मतलब कि अगर हाँ, ये होता है कि वो वहाँ पर अपने खुद की टीम के नंबर डाल देते हैं और वो नंबर से अगर किसी ने सुबह कॉल किया, क्योंकि अगर पेपर में आपने ऐड दिया, फुल पेज का ऐड दिया और सुबह मॉर्निंग में किसी ने कॉल किया और आपने कॉल पिक नहीं किया तो डेफिनेटली वो आपके लिए लूज हो जाएगा, क्योंकि आपको पता नहीं है कि उस मोबाइल पे कितने कॉल एक साथ आने वाले हैं। दस कॉल, बीस कॉल आ गए तो वो जो लास्ट में कॉल आया है वो आपका फॉलोअप से बाहर चला जाएगा। इवन हो सकता है कि वो डेटा ही नहीं आ रहा है आपके मोबाइल में, ठीक है। तो क्यू आर कोड आप यूज़ कर सकते हैं लीड कैप्चर करने के लिए। ये एक बहुत ही एडवांस लेवल का सिस्टम है जिसके थ्रू आप अपने मन, मन के मुताबिक अपना फॉर्म्स के थ्रू, क्यू आर कोड के थ्रू डेटा कैप्चर कर सकते हैं। दूसरा होता है missed call number. Missed call number super easy system है। एक नंबर आपको मिलता है, वो आप प्रिंट करवा सकते हैं आपके किसी भी एड कैंपेन में। अगर कोई इंटरेस्टेड बंदा है वो उस पर क्लिक करेगा, immediately data will capture into the system, ठीक है। एंड उसके ऊपर प्री डिफाइंड नोटिफिकेशन चले जाएंगे कि thanks for contacting A B C dot com, ठीक है। तो इस तरीके के लीड मैग्नेट्स बहुत ज़रूरी है। अगर आपके पास कॉल बहुत सारे आ रहे हैं, आपकी कंपनी है या आपकी वेबसाइट है उस पर कॉल बहुत सारे हैं, तो मेक श्योर आप आईवीआर सिस्टम यूज़ करें, ठीक है। प्लस कस्टम फॉर्म, अब आईवीआर एक ऐसी चीज़ है जिसके थ्रू आप बहुत सारे कॉल एक साथ अटेंड कर सकते हैं, उनकी रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, उनका डेटा जो रिसीव हुआ है, जो कॉल आपने रिकॉर्ड करे, आप सुन सकते हैं कि आपके एग्जीक्यूटिव प्रॉपर बात कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। और ये बहुत महंगे नहीं होते, बहुत सस्ते होते हैं, ठीक है। तो ये सब ऑलरेडी इस सिस्टम के अंदर ऑलरेडी है, ठीक है। देन अगर हम बात करें कस्टम फॉर्म्स की, देखिए दोस्तों, फॉर्म्स हर कंपनी में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। अगर आपको कोई भी डेटा कैप्चर करना है तो आपके पास फॉर्म्स का होना बहुत ज़रूरी है। देखो, पेपर फॉर्म, पेपर में हम जो डेटा कैप्चर करते थे वो वर्थलेस है, लेकिन अगर हम बात करें कि कस्टम फॉर्म के थ्रू आप कैसे डेटा कैप्चर कर सकते हैं, जैसे कि मान के चलिए आप, आपकी वेबसाइट पर कोई आता है, उसका एक डेटा कैप्चर करना है, आपकी वॉक इन हो रही है या कोई आप रिसेप्शन पे आ रहा है तो उसका डेटा कैप्चर करना है, आ, किसी जगह आपने कोई ट्रेड फेयर में गए हैं, किसी जगह आपने कैनोपी लगाई है, वहाँ से आपको डेटा कैप्चर करना है, तो आप कस्टम फॉर्म्स क्रिएट करके डेटा कैप्चर कर सकते हैं, ठीक है। तो ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट लीड मैग्नेट है जो कि ऑलरेडी अवेलेबल है इस सिस्टम के अंदर। Then short code long code एक टूल होता है जिसके थ्रू आप डेटा कैप्चर कर सकते हैं। इस, इसको अगर आपको डिटेल में समझना है तो आप हमारी टीम से बात कर सकते हैं, ठीक है। A P Is, there are so many things you can connect with A P Is. तो सिस्टम के अंदर प्री डिफाइंड ए पी आईज हैं। लेट्स से आपको कोई डेटा ए पी आई के थ्रू कनेक्ट करना है, कैप्चर करना है, वो आप कर सकते हैं। तो मेक श्योर अगर आप marketing कर रहे हैं तो आपको सबसे इम्पोर्टेंट ये है कि आप एनी मतलब कोई लीड मैग्नेट यूज़ कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं। अगर आपने कोई भी लीड मैग्नेट यूज़ नहीं किया है तो डेफिनेटली आप उतनी ज़्यादा लीड कैप्चर नहीं कर पाएंगे जितना आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो marketing सोर्सेज जो भी हैं आप इस टूल के थ्रू कनेक्ट करिए, ठीक है, उसको ट्रैक करिए, लीड मैग्नेट के थ्रू डेटा कैप्चर करिए अच्छे तरीके से। And then third one is lead automation. अब आपके जो भी सोर्सेज थे वो आपने कनेक्ट कर लिए, ठीक है, ऑनलाइन ऑफलाइन जितने भी सोर्सेज थे, फेसबुक है चाहे इंस्टाग्राम है, जो भी है आपके, वो सारे सोर्सेज आपने कनेक्ट कर लिए। आप ट्रैक कर रहे हैं कि आपके पास leads प्रॉपर आ रही हैं, उनका आ, वो ओपन है या क्लोज है, वो सारा का सारा आप यहाँ पे यू नो मैनेज कर रहे हैं। Now the biggest part of this system is आपकी जो भी लीड लीकेज है वो ज़ीरो हो जाएगा। अगर आप लीड लीकेज ज़ीरो का मतलब ये है कि ऐसी कोई भी लीड जो इस सिस्टम के थ्रू आपके पास आ रही है वो स्पिल नहीं होगी, वो वो कहीं you know बर्बाद नहीं होगी, वो आपके पास स्टोर होगी। आपकी टीम उस पर काम करे या ना करे, बट सिस्टम उसके ऊपर काम करेगा, ठीक है। तो किस तरीके से होगा वो हम समझते हैं। तो सिस्टम आपको टाइमली अलर्ट भेजेगा कि आपके पास एक न्यू लीड आई है। अब लेट से आपके पास ये जो लीड आई है वो किसी भी सोर्स से आ रही है, चाहे वो फेसबुक से आ रही है, चाहे वो गूगल से आ रही है, वो आपके वेबसाइट के कॉन्टैक्ट फॉर्म से आ रही है, आपके लैंडिंग पेज से आ रही है, कहीं से भी कोई भी लीड आ रही है, उसका टाइमली अलर्ट या तो सीआरएम में जाएगा, जो सिस्टम की हम बात कर रहे हैं उसके अंदर ये लीड अलर्ट आ जाएगा, या फिर आपकी जो sales team है डायरेक्टली उसके मोबाइल पर जाएगा, उसके व्हाट्सअप पे जाएगा, उसकी ईमेल पे जाएगा। Don't you think it's too cool? मतलब आप सोचिए ना कि जैसे ही आपके पास एक लीड आई है, वो लीड इमीडिएटली आपके sales team के मोबाइल पे आ गई है, आपके मोबाइल पे आ गई है, और आप इजीली उसको अपनी इन्फॉर्मेशन सेंड करके उस लीड को कन्वर्ट कर सकते हैं और बहुत फास्ट तरीके से, ठीक है। तो टाइमली लीड अलर्ट मिलेगा आपको, ठीक है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद हम बात करते हैं लीड असाइन। नाउ आपके पास एक टीम है, आपके पास टीम है, लेट्स से आठ से दस लोगों की टीम है और आपके पास leads का इनफ्लो भी काफ़ी अच्छा है, leads का इनफ्लो भी काफ़ी अच्छा है। तो आप अभी आप क्या करेंगे, आप मैनुअली लीड you know distribute करेंगे कि भाई दो लीड इसको दे दी, तीन लीड इसको दे दी, एंड then अगर आप नहीं हैं तो फिर वो leads को कैसे आप डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। तो मैनुअल लीड अगर आप डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं या लीड असाइन कर रहे हैं तो वो काम आपको नहीं करना, आप ऑटोमेटिक लीड असाइन कर सकते हैं। You can create rule कि अगर फेसबुक की लीड आ रही है तो ए sales वाले के पास जाना चाहिए, मेरे वेबसाइट कॉन्टैक्ट फॉर्म से लीड आ रही है तो बी sales वाले के पास जाना चाहिए, मैंने कोई कैनोपी लगाई है और उससे कोई डेटा आ रहा है तो वो सी के पास जाना चाहिए, या मैं प्रोडक्ट वाइज लीड असाइन कर सकता हूँ। मुझे पता है कि मेरा जो ए sales पर्सन है वो इस प्रोडक्ट में एक्सपर्ट है और जो मेरा बी sales पर्सन है वो इस सर्विस में एक्सपर्ट है, तो हम वो भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप लीड असाइन कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कि उस पर्टिकुलर sales पर्सन के पास कितने लीड हैं, उन पर क्या काम हो रहा है, उनका क्या फॉलोअप पेंडिंग है, ये सब आप ट्रैक कर सकते हैं, ठीक है। तो ट्रैकिंग इस मतलब सक्सेस का जो की है वो ट्रैकिंग ही है, आप किस तरीके से चीज़ों को ट्रैक कर रहे हैं। अगर हम बात करें कि एक्सपर्ट पोजीशनिंग, देखिए अगर आपका प्रोडक्ट हाई क्वालिटी है या हाई टिकट प्रोडक्ट है तो हमेशा हम सजेस्ट करते हैं हमारे जो भी कस्टमर्स हैं कि आप एक्सपर्ट पोजीशनिंग ज़रूर करें। एक्सपर्ट पोजीशन का मतलब ये होता है कि उस लीड को वो पर्सन अटेंड करे जिसको पूरा नॉलेज है, डीप नॉलेज है आपकी सर्विसेज के बारे में। अदरवाइज़ क्या होगा कि अगर आपने कॉल कुछ किसी ऐसे पर्सन को दे दिया जिसको थोड़ा बहुत नॉलेज है तो वो लीड स्पिल हो जाएगी, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है कि अगर आप हाई टिकट क्लाइंट को मैनेज कर रहे हैं या वो leads को मैनेज कर रहे हैं तो एक्सपर्ट पोजीशनिंग करना बहुत ज़रूरी है। वो इसमें ऑलरेडी ऑलरेडी अवेलेबल है। You can create simple rule कि हाई टिकट की leads मेरी एक्स एम्प्लॉय के पास जाना चाहिए। इससे ये होगा कि आप उस पर्टिकुलर पर्सन को रिस्पॉन्सिबल बना सकते हैं उस हाई टिकट leads के लिए, ठीक है। तो ये बहुत अच्छा टूल है जिसके थ्रू आप हाई टिकट क्लाइंट को ईजिली मैनेज कर सकते हैं। सिंपल आपको रूल क्रिएट करना है एक्सपर्ट पोजीशनिंग वाला और वो सारी की सारी लीड उसके पास जाएंगी, ठीक है। तो लीड असाइन आप बहुत ईजिली तरीके से कर सकते हैं। लेट्स से आपके पास leads आई है, you can create multiple tags. Tags का मतलब जैसे हो गया कि एक मैंने डेमो का टैग बना बना दिया कि डेमो में मेरी कितनी leads पेंडिंग है, और एक मैंने टैग बना दिया लेट से ये फॉलोअप का मैंने एक टैग बना दिया है कि यार मेरे फॉलोअप कितने पेंडिंग है, और एक मैंने टैग बना दिया है कि आ, कि रेडी टू पे मैंने एक टैग बना दिया। इन टैग्स से आप क्या कर सकते हैं कि किसी भी लीड से आपकी sales team की बात हुई है कि यार वो डेमो के लिए इंटरेस्टेड है, तो you can simply map that और tag that lead into demo. Now क्या हुआ कि आप जब डैशबोर्ड पे आएंगे तो आपको एक सिंगल जगह पे आप देख सकते हैं कि कितनी लीड डेमो में पड़ी हुई है, कितनी leads का फॉलोअप पेंडिंग है, कितनी leads रेडी टू पे है और कितने लीड फेक हैं या स्पैम है। तो जैसे कि बहुत सारी लीड फेक आ जाती हैं, तो हमने यहाँ पे फेक एंड स्पैम का भी एक कैटेगरी या एक टैग बना सकते हैं, and your team can map that lead into that particular tag. तो आपको एक ओवरव्यू मिल जाता है कि यार आपकी जो डेमो में पाँच लीड ड्यू हैं या फॉलोअप में दस लीड पड़ी हुई है, रेडी टू पे में एक लीड पड़ी हुई है और फेक में पंद्रह बीस लीड है। सो दैट you can, ये ये एक्चुअली एक ऐसा ओवरव्यू है जिसके थ्रू आपको हर लीड के बारे में कॉल करके नहीं पूछना, आपको एक ओवरव्यू मिल जाता है कि यार डेमो में कितनी पड़ी है, तो आपको फोकस करना है डेमो हुए हुए नहीं हुए, फॉलोअप में कितना हुआ है, भाई इनका फॉलोअप हुआ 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 है कि नहीं हुआ, यार इतने लोग रेडी टू पे थे, इनसे कौन बात कर रहा है, तो ये सब आप ट्रैक कर सकते हो, राइट। तो आपको लग रहा है ना कि ये काफ़ी एडवांस लेवल की हम बातें कर रहे हैं, ठीक है। तो ये सब टैगिंग आप इसके अंदर कर सकते हैं, राइट। अब थोड़ा और आगे बढ़ते हैं, leads को सेगमेंट करना, मतलब सेगमेंटेशन करना। लेट्स से हम स्टेटस और सोर्स वाइज की बात करते हैं। आप ट्रैक कर सकते हो कि कौन सी लीड कोल्ड है, कौन सी लीड वार्म है, कौन सी लीड हॉट है। मैं एक कैटेगरी और ऐड करता हूँ कि ये हो गया कोल्ड, और यहाँ पे हम डाल देते हैं कि नॉट टच्ड कितनी है, ओके। तो जैसे कोई लीड आती है तो यू कैन क्रिएट अ, आप बाय डिफॉल्ट उसको नॉट टच में डाल सकते हैं, ठीक है। कोई लीड आई आपने उसको नॉट टच में डाल दिया, कोल्ड में है, वार्म में है, हॉट है, ये सब स्टेटस आप अपने हिसाब से मैनेज कर सकते हैं। तो इससे आपको पता चल जाएगा कि जब आप रिपोर्ट देखेंगे यार मेरे पास दस लीड आई थी जिसमें से पाँच लीड पर तो किसी ने काम ही नहीं किया, नॉट टच्ड है, बट दो लीड वार्म हो चुकी है, तो you can immediately talk to that person जो उस लीड पे बात कर रहा है, ठीक है। अब हम बात करते हैं सोर्स वाइज। सोर्स वाइज की अगर हम बात करें कि भाई ऑनलाइन आ रही है, ऑफलाइन आ रही है, ये सब आप ट्रैक कर सकते हो, ठीक है।
Now let's talk about lead nurture process. तो लीड नर्चर प्रोसेस एक ऐसी चीज़ है जिसके थ्रू आप अपनी लीड को काफ़ी टाइम तक एंगेज करके रख सकते हैं। एंगेज करने का मतलब ये है कि यार एक लीड आपके पास आई है और उस लीड को आपको कितने लंबे समय तक आपको एंगेज रखना है, पाँच दिन, दस दिन, सो दैट वो कन्वर्ट हो जाए। आप उसको डिफरेंट ऑफर्स भेज रहे हैं, आप उसको प्रोडक्ट वीडियो भेज रहे हैं, आप उसको वेलकम नोट भेज रहे हैं, आप उसको you know tips भेज रहे हैं, सो दैट वो आपकी सर्विसेज को एक्वायर करे, राइट। तो अगर हम इसकी बात करें तो लीड नर्चर प्रोसेस बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। तो हम जब और बेसिकली it is a automation, ठीक है। तो लेट्स से आपके पास जैसे लीड आई, इमीडिएटली उसके ऊपर एक वेलकम एसएमएस या व्हाट्सअप या ईमेल या एक कॉल आपने ट्रिगर कर दिया है, ठीक है। अगर आपने ये करा तो वो मैं इस पर ईमेल भी डाल देता हूँ, तो ये एक आपने वेलकम मैसेज डे वन पे ट्रिगर कर दिया। डे टू पे you might send some product video, day three you are sending some testimony, day four you are sending something. ये डेज मैंने लिखा है, ये आवर्स में भी हो सकते हैं, ये मिनट्स में भी हो सकते हैं। It is up to you आपको आपकी लीड इंगेजमेंट प्रोसेस को कैसे बनाना है, ठीक है। कि जैसे आपके पास लीड आती है ऑटोमेटिकली वो लीड के ऊपर एक वेलकम मैसेज चला जाए जिसमें आपकी कंपनी की इंफॉर्मेशन, प्रोडक्ट का उसके अंदर एक एक रजिस्ट्रेशन का कोई लिंक या कोई डेटा कैप्चर पॉइंट, जो भी आपको करना है आप अपने हिसाब से डिजाइन कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे एक सिंपल एग्जांपल दिया है कि आप वेलकम मैसेज ट्रिगर कर सकते हैं, आप प्रोडक्ट वीडियोस ट्रिगर कर सकते हैं, टेस्टिमनी ईमेल भेज सकते हैं, आप ये ऑफर्स डील डिस्काउंट ट्रिगर कर सकते हैं। तो लीड नर्चर प्रोसेस के थ्रू आप कंप्लीट ऑटोमेशन को क्रिएट कर सकते हैं और जिसके थ्रू आपका जो लीड कन्वर्जन है वो बहुत अच्छा हो जाएगा, बहुत अच्छा हो जाएगा, ठीक है। तो ये वाला पार्ट इसके अंदर आप पूरा कवर कर सकते हैं। Now let's talk about the follow up system, okay. अभी जिस तरीके से आपके पास फॉलोअप आप कर रहे हैं या आपकी टीम कर रही है, डेफिनेटली उससे आप सेटिस्फाई नहीं हो नहीं होंगे, क्योंकि वो लेट्स से अगर कभी दस दिन पुराना कोई फॉलोअप आता है कि भाई आज तारीख है एक और किसी ने बोला मेरे को दस तारीख को कॉल करना, तो डेफिनेटली आपकी sales team या आप हो सकता है उसको भूल जाएँ। अगर आपने कोई टूल यूज़ करे तो डेफिनेटली आप उसको याद रख सकते हैं। लेकिन क्या होगा अगर आपके पास बहुत सारे फॉलोअप हैं और दस दस मिनट के गैप पे हैं और पंद्रह पंद्रह मिनट के गैप पे हैं, तो डेफिनेटली आप एक ना एक मिस कर देंगे। तो सिस्टम के थ्रू आप फॉलोअप सिस्टम क्रिएट कर सकते हैं। हर लीड के ऊपर आप एक फॉलोअप क्रिएट कर सकते हैं। जब भी आपको लगता है आपको फॉलोअप ड्यू है या फॉलोअप पेंडिंग है, उसके कुछ मिनट पहले आपके पास एक नोटिफिकेशन आ जाएगा कि आपका है ना एक फॉलोअप ड्यू है, इसके ऊपर आपको बात करनी है। और सेम नोटिफिकेशन आप ट्रिगर करवा सकते हैं अपने कस्टमर के मोबाइल पर या उसके व्हाट्सअप पर, ठीक है। तो ये आप ऑटोमेटिकली कर सकते हैं। नाउ सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आज की डेट में कि आपके पास जो leads आ रही है उसकी वैल्यू क्या है। लेट से आप कोई प्रोडक्ट बेचते हैं, ठीक है, और या आप एक सर्विस सेल करते हैं, प्रोडक्ट या सर्विसेज आप सेल कर रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पर आपके पास कोई प्रोडक्ट सौ रुपये का है, ओके, कोई प्रोडक्ट दो सौ रुपये का है, ठीक है। तो आप प्रोडक्ट और जो भी आपके प्रोडक्ट या सर्विसेज हैं, आप उनकी लीड की वैल्यू ट्रैक कर सकते हैं कि यार ये सौ रुपये की लीड है या दो सौ रुपये की लीड है या ये पाँच सौ रुपये की लीड है, तो या पाँच हज़ार रुपये की लीड है। तो इससे क्या होगा कि आप जब एक ओवरव्यू देखेंगे कि आपके पास सौ लीड आई हैं, उसमें से मेरे पास leads की जो वैल्यू है, जो वार्म लीड है या जो थोड़ा बहुत भी इंटरेस्ट शो कर रही हैं, उन leads का जो वैल्यू आ रहा है वो मान के चलो पाँच हज़ार रुपये आ रहा है या दस हज़ार रुपये आ रहा है। तो आप फोकस कर सकते हैं स्पेशली उन leads पर जहाँ पे आपको थोड़ा बहुत रिस्पॉन्स मिला है, सो that आप पत, आप, आप जल्दी से उसको कन्वर्ट कर सकें। तो आप leads की वैल्यू ट्रैक कर सकते हैं, हर लीड की वैल्यू ट्रैक कर सकते हैं, हर leads का एक अमाउंट आप ट्रैक कर सकते हैं। आप एक प्रोजेक्शन क्रिएट कर सकते हैं कि पूरे मंथ में आपके पास कितना you know धंधा आने वाला है या payment आने वाला है, कितना business आने वाला है, ठीक है। तो आप ट्रैक कैसे कर रहे हैं वो सबसे इंपॉर्टेंट है। अगर आप leads की वैल्यू को ट्रैक नहीं कर रहे हैं तो आपके पास कोई भी प्रोजेक्शन नहीं होगा उस तरीके का जो आप उम्मीद कर रहे हैं कि यार मेरे को महीने में बारह लाख रुपए कमाना है या दस लाख रुपए कमाना है। इसके लिए आपको leads की वैल्यू ट्रैक करना होगी, वो इस सिस्टम में ऑलरेडी बना हुआ है। तो आप हर लीड की वैल्यू ट्रैक कर सकते हैं। आप डैशबोर्ड पर देख सकते हैं कि टोटल प्रोजेक्शन क्या है, कन्वर्टेड लीड कितनी है, ठीक है, रेडी टू पे leads कितनी है, ये सब आप ट्रैक कर सकते हैं, ठीक है। एक सेपरेट डैशबोर्ड इसका मिलता है जहाँ पे आप leads की वैल्यू ट्रैक कर सकते हैं, सारा अमाउंट आप देख सकते हैं, ठीक है। देन हम हम बात करें फॉलोअप कैलेंडर। अब फॉलोअप कैलेंडर आप डेट वाइज देख सकते हैं, मंथ वाइज देख सकते हैं। लेट्स से कि you have a team, you have a team of hundred people, okay, and सबके अलग अलग फॉलोअप हैं, तो it's very hard, it's very hard कि आप उनके जो followups हैं उनको आप कैसे मैनेज कर रहे हैं, उनके followups को आप कैसे और वो किस तरीके से मैनेज कर रहे हैं। आप सिंपली पूछ सकते हैं कि कितने फॉलोअप हैं, लेकिन अगर आपको एक ऐसा डैशबोर्ड मिल जाए जहाँ पे आप देखें कि यार आपकी टीम के सौ फॉलोअप आज की डेट के ड्यू हैं, तो आप उन, उन उस पर्टिकुलर पार्ट को काफ़ी अच्छे से ट्रैक कर सकते हैं। या कल दस फॉलोअप ड्यू है, तो आप ऑलरेडी अपनी टीम को बता सकते हैं, भाई तुम लोगों के कल दस फॉलोअप ड्यू है, ऑलरेडी उनको दिखेगा, उनको उनके डैशबोर्ड में भी दिखेगा कि उनके दस फॉलोअप ड्यू हैं या आपकी टीम के टोटल सौ फॉलोअप ड्यू हैं। तो ये सब फॉलोअप अभी फॉलोअप कैलेंडर के थ्रू मैच कर सकते हैं, सॉरी मैनेज कर सकते हैं। और बहुत ही पावरफुल टूल है फॉलोअप कैलेंडर। इसके थ्रू आपका जो लीड कन्वर्जन है वो नियर अबाउट थर्टी परसेंट बढ़ जाता है, क्योंकि अगर आपका फॉलोअप मिस हुआ तो डेफिनेटली आपकी वो लीड कहीं और चली जाएगी। तो मेक श्योर जो भी आपके फॉलोअप है आपको प्रॉपर फॉलोअप कैलेंडर के थ्रू मैनेज करें सो दैट आपका कन्वर्जन हाई रहे। तो वो फॉलोअप कैलेंडर इसमें प्री डिफाइन दिया हुआ है, सिंपली आपको उसको कनेक्ट करना है।
अब लीड कन्वर्जन प्रोसेस में आप बहुत सारे टूल यूज़ कर सकते हैं जो ऑलरेडी प्री डिफाइंड है, जैसे कि एसएमएस है, व्हाट्सअप है, ईमेल है और आपका रिकॉर्डेड कॉल है। तो आपको कन्वर्जन प्रोसेस कैसी बनानी है वो आप अपने हिसाब से डिज़ाइन कर सकते हैं। Otherwise you can discuss to to our team और uh, आप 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 एक सिंपल ईमेल डाल सकते हैं कि you wanted to learn something about the conversion process, तो वो भी आपको पता चल जाएगा। क्रॉस सेल अपसेल एक बहुत ही शानदार सिस्टम है इसके अंदर। लेट से कि आप एक रियल्टर हैं, ओके, आप एक रियल एस्टेट ओनर हैं और आपने अभी किसी क्लाइंट को एक फ्लैट सेल किया है, ओके। अब फ्लैट सेल किया means you have a data, okay, है ना, आपके पास डेटा है और आप चाहते हैं कि उस डेटा को आप मोनेटाइज करना चाहते हैं। तो जब आपके पास फ्लैट आपने सेल किया है और आपने लेट से एक फार्म हाउस का कोई प्रोजेक्ट लॉन्च किया है, तो आप उस पर्टिकुलर लीड को मूव कर सकते हैं। ये जो फ्लैट का जो आपका लीड है, flat lead, okay, flat customers, flat customers lead, you can move to move to new funnel. अब आपने न्यू फनल है और वो फनल क्या है, वो फनल है आपकी फार्म हाउस। तो अब जब आप इसको फार्म हाउस की फनल में मूव करेंगे, pre defined notification, pre defined automation on WhatsApp, on SMS और ईमेल यू कैन ट्रिगर. तो उससे क्या होगा कि जो आपकी लीड आपने पैसे देके जब एक्वायर की है या आपके पास वो लीड आई है कुछ पैसे खर्च करने के बाद, तो उस लीड को आपको ऐसे नहीं छोड़ना है कि आपने उसको एक प्रोडक्ट बेच दिया, आप उसको और प्रोडक्ट एंड सर्विसेज सेल कर सकते हैं using our cross sell and up sell model. Okay, इसके थ्रू आप अपनी leads को सिंपली मूव कर सकते हैं एक डिफरेंट फनल में और उसको आप प्री डिफाइंड नोटिफिकेशन डाल सकते हैं, sales team को असाइन कर सकते हैं और ऐसे बहुत सारे काम जो एक सिस्टम के थ्रू आपको करना चाहिए वो सारे के सारे आप काम कर सकते हैं। बिलीव मी, ये आपकी sales को इतना अच्छा बूस्ट ला के देगी, इतना अच्छा बूस्ट ला के देगी कि भाई अगर मेरा आ, मैंने ऑलरेडी एक फ्लैट बेच दिया है और अगर मैंने सौ लोगों को फ्लैट बेचा है और उसमें से अगर दस लोग ऐसे हैं जो मेरा फार्म हाउस भी बाय कर लेते तो ये तो मेरे लिए एक एडेड एडवांटेज है, राइट। तो ये क्रॉस सेल अपसेल आप इसके थ्रू मैनेज कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी तक हमने जो देखा कि हम हमारे marketing सोर्सेज को कनेक्ट कर सकते हैं, हम डिफरेंट लीड मैग्नेट यूज़ कर सकते हैं, हम हमारी leads को ईजिली मैनेज कर सकते हैं। देन अब हम बात करने वाले हैं sales को कैसे मैनेज करना है, sales automation को क्या है, तो sales team को बेसिकली कैसे मैनेज करना है। अब हम इसके अंदर आते हैं और देखते हैं कि जो sales की टीम है आपकी, जैसे कि फील्ड स्टाफ है या आपका बैकएंड का कोई स्टाफ है जो फील्ड विजिट कर रहे हैं या जो अकाउंट विजिट कर रहे हैं, मतलब जो लोग फील्ड पे जा रहे हैं for cold calling, okay, let से आपके पास पांच लोगों की टीम है, वो कोई ए लोकेशन पे, कोई बी लोकेशन पे, कोई सी लोकेशन पे, आप रियल टाइम पे उनका डेटा कैप्चर कर सकते हैं अगर वो किसी क्लाइंट से मिल के आ रहे हैं, और उसके ऊपर आप ऑटोमेशन ट्रिगर कर सकते हैं।
ऑटोमेशन ट्रिगर कर सकते हैं। अब ऑटोमेशन ट्रिगर में ये कुछ भी हो सकता है, जैसे कि आपने एक वेलकम एसएमएस और व्हाट्सअप डाल दिया, like thanks for visiting, thanks for showing your interest और, और, और thanks for sharing your details, okay, and this is our product and service, जो भी आपको कंटेंट क्रिएट करना है। तो वो डेटा आपके पास आ गया है, आपकी टीम फील्ड में थी, रियल टाइम डेटा आ रहा है, उसके ऊपर रियल टाइम इंगेजमेंट हो रही है, तो आप ऑलरेडी इस तरीके की चीज़ें कर सकते हैं। आपने एक वेलकम मैसेज भेज दिया, देन आपने एक प्रोडक्ट वीडियो ट्रिगर कर दिया है, देन आपने उसके ऊपर लेट से एक ऑफ़र आपने शूट कर दिया है, ऑफ़र। तो आप जिस भी तरीके के ऑटोमेशन आप ट्रिगर करना चाहते हैं वो आप क्रिएट कर सकते हैं। जैसे ही आपके पास टीम से डेटा आएगा उसके ऊपर वो ऑटोमेशन ट्रिगर हो जाएगा और ये बहुत सारा आप ऑटो मतलब कस्टमाइज कर सकते हैं। दूसरा, आपकी टीम अकाउंट विजिट करती है, एग्जिस्टिंग क्लाइंट से मिल के आती है, तो वहाँ पर भी आप सेम प्रोसेस को ऑन कर सकते हैं और कुछ ना कुछ आप वहाँ पर सेल कर सकते हैं या क्रॉस सेल अप सेल कर सकते हैं। तो फील्ड टीम को आप ट्रैक कर सकते हैं, कितने कॉल उन्होंने किए हैं, कितने leads का डेटा उन्होंने कैप्चर किया है। लेट्स से आपके पास दस लोगों की टीम है तो हर हर sales team का आप ट्रैक कर सकते हैं कि भाई मेरा ए sales वाले ने आज दिन भर में दस कॉल किए हैं, ठीक है, वो डेटा आपके पास आ गया है, उसमें से उसने कुछ payment लेके आया है, वो आप ट्रैक कर सकते हैं। कितनी लीड फॉलोअप में है, कितनी लीड ओपन है, ये सब आप सॉरी ट्रैक कर सकते हैं। देन हम बात करते हैं बैक एंड स्टाफ की, जो कि आपके टेलीकॉलर हैं। तो टेलीकॉलर ने कितने कॉल करे हैं, आ, कितनी leads को उन्होंने सिस्टम के अंदर डाला है, जो रेडी टू पे हैं या जो वार्म है या जो हॉट है, वो सब आप ट्रैक कर सकते हो। तो बेसिकली आपकी टेलीकॉलिंग टीम, आपके sales एग्जीक्यूटिव, आपके business डेवलपमेंट मैनेजर, इन सब की परफॉर्मेंस, इन सब का ट्रैक आप कर सकते हैं कि टेलीकॉलिंग ने कितना you know कॉल किए हैं, कितना डेटा पे उन्होंने काम किया है, sales team ने क्या करा है। तो बेसिकली जिस चीज़ के लिए आप परेशान होते हैं वो एक सिंगल सिस्टम के थ्रू आप मैनेज कर सकते हैं, ठीक है। तो आपकी चाहे फील्ड टीम हो, चाहे आपकी बैकएंड टीम हो, आप इनका आ, सारा का सारा डेटा मैनेज कर सकते हैं। अब फील्ड टीम में मैं आपको एक चीज़ और बताता हूँ। लेट्स से आपकी फील्ड टीम विजिट पे जा रही है, सो यू कैन ट्रैक, यहाँ पे मैं आता हूँ, अगर वो फील्ड पे जा रही है तो आप ट्रैक कर सकते हो डिस्टेंस, सो दैट आप का जो आपका जो कन्वेंस है वो आप देख सकते हो कि यार ये फेक क्लेम तो नहीं लगा रहे हैं। भाई एक ऐप हमारी है जिस ऐप को आपका sales team मेंबर डाउनलोड करेगा और जैसे ही वो फील्ड पे जाएगा, लेट से आप ऑफिस से निकला तो ए लोकेशन से बी लोकेशन आप डिस्टेंस ट्रैक कर सकते हो कि आज आपकी sales team दिन भर में कितने किलोमीटर गई है। और अगर आप पेट्रोल कन्वेंस देते हो उन लोगों को तो वो भी आप ट्रैक कर सकते हो कि यार आज मेरा जो sales वाला है वो 20 किलोमीटर ही गया है लेकिन उसने क्लेम 30 किलोमीटर का लगाया, तो this is way You can check और आप अपने बहुत सारे पैसे बचा सकते हो, ठीक है। तो ये एक बहुत अच्छा फीचर है, एक ऐप है जिसके थ्रू आप ये सब ट्रैक कर सकते हो। तो मैंने फील्ड स्टाफ बता दिया, मैंने आपको बैक एंड स्टाफ बताया। Let's understand about the funnel management. तो आप top of the funnel, bottom, middle of the funnel और बॉटम ऑफ द फनल पे भी काम कर सकते हो। You can create different funnel कि कोल्ड में कितनी leads हैं, वार्म कितनी leads हैं, हॉट कितनी लीड पड़ी हुई है, कौन इस पर काम कर रहा है, कितनी leads पेंडिंग है, क्या, ये सब आप एक पर्टिकुलर सिस्टम के थ्रू मैनेज कर सकते हो। क्रॉस सेल अपसेल, जैसे मैंने बताया कि लीड को मूव कर सकते हो, तो sales की टीम, जो sales का पर्सन है वो भी, उसको भी ये आप परमिशन दे सकते हो कि वो उस पर्टिकुलर लीड को अगर उसने कोई सेल की है तो वो भी अपनी लीड को किसी दूसरी फनल में मूव करके कुछ आपके लिए नई sales ला सकता है। कोटेशन सेंड करना है। टास्क मैनेजमेंट, टास्क मैनेजमेंट में बहुत ही शानदार फीचर्स हैं इसके अंदर। तो लेट्स से आपको ग्रुप टास्क असाइन करना है, तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ असाइन ग्रुप टास्क। तो ग्रुप टास्क आप असाइन कर सकते हो और आप सिंगल टास्क भी असाइन कर सकते हो, ठीक है। तो अगर आपको सिंगल टास्क असाइन करना है आपके किसी sales team को, तो आप सिंगल या किसी भी मेंबर को आप सिंगल टास्क भी असाइन कर सकते हो। आप ड्यू डेट सेट कर सकते हो, ड्यू डेट, आप उसकी आ, उसकी प्रायोरिटी सेट कर सकते हो। ये सब चीज़ें आप इसके अंदर डाल सकते हो। तो आपको मैनुअली टास्क असाइन करने के अलावा आपको फीचर मिल जाता है कि आप उसको सिस्टम के थ्रू टास्क असाइन करें, so that you can track, आप ट्रैक कर सकते हो सारी चीज़ें। अपॉइंटमेंट मैनेजमेंट, लेट्स से आपकी वेबसाइट पर कोई आता है, राइट, बीइंग अ डॉक्टर, एक अगर एग्जांपल लेते हैं कि कोई डॉक्टर है और उसकी वेबसाइट पर कोई आता है और ऐसा पर्सन जो अपॉइंटमेंट लेके ही लोगों से मिलता है, या ऐसी कंपनी जिसको अपॉइंटमेंट बहुत नेसेसरी है, जिसको जिसका अपॉइंटमेंट का डेटा, तो आप हमारा अपॉइंटमेंट मैनेजमेंट या अपॉइंटमेंट ऑटोमेशन यूज़ कर सकते हो। You just need to design your calendar, okay. तो first you need to design your calendar, design करना है। Second, connect with your website, ये बहुत ही सिंपल प्रोसेस है, ठीक है। और, और you can, you can share via WhatsApp, okay. तो आप व्हाट्सएप के थ्रू इसको व्हाट्सएप पे शेयर कर सकते हो और यहाँ पर आप अपनी अपॉइंटमेंट बुकिंग बहुत अच्छे तरीके से मैनेज कर सकते हो, ठीक है। टू नो कि कैसे होगा, आप हमारी टीम से बात कर सकते हो and accordingly team will explain you, team will show you the complete system, okay. Follow up reminder management. अब लेट्स से कि आपके पास एक फॉलोअप आया है, ये एक बहुत अच्छा टूल है। लेट्स से आपका एक फॉलोअप है जिसकी uh, जो फॉलोअप दस दिन बाद है, बट आप चाहते हैं कि दस दिन बाद तो है लेकिन मेरे पास इसका एक रिमाइंडर आ जाए, तो वो रिमाइंडर मैनेजमेंट आप कर सकते हो। आपके पास अलग-अलग डेट्स पे अलग-अलग टाइम पे आपके फॉलोअप होंगे, लेकिन आपको डर है कि आप वो फॉलोअप भूल सकते हो, तो आप हर फॉलोअप का एक रिमाइंडर सेट कर सकते हो। लेट्स से मेरा दस बज के दस मिनट का कोई फॉलोअप है और मैं चाहता हूँ कि मैं वो दस बज के पाँच मिनट पर उसका एक रिमाइंडर आ जाए कि you have a follow up. तो ये भी आप इसके थ्रू कर सकते हैं। दूसरा sales follow up calendar. Sales follow up calendar एक वो प्लेस है जिसके through you can check all your followups, all your you know calls या followups जो कि पेंडिंग हैं, आपके हैं, आपकी टीम के हैं। मतलब एडमिन भी चेक कर सकता है और जो सारी टीम है uh, जो भी फॉलोअप डाल रही है वो एक पर्टिकुलर जगह पे आप एक पर्टिकुलर सिस्टम के थ्रू आप देख सकते हैं कि कितने followups किस किस के ड्यू हैं। तो फॉलोअप कैलेंडर एक बहुत ही ऑसम टूल है जो आपको इस सिस्टम के अंदर मिलता है, ठीक है। फिर हम बात करते हैं रिपोर्टिंग। रिपोर्टिंग में आप कस्टम रिपोर्ट्स क्रिएट कर सकते हैं। वैसे जितनी भी रिपोर्ट्स आपको लगती हैं वो ऑलरेडी इसके अंदर है, ओके। तो आप सोर्स बाई देख सकते हैं कि मेरे जितनी भी marketing का मैंने पैसा लगाया तो उसके हिसाब से आप रिपोर्टिंग चेक करते हैं, sales team की रिपोर्टिंग चेक कर सकते हैं, मल्टीपल रिपोर्टिंग्स आप इसके अंदर देख सकते हैं, रिपोर्ट्स बहुत सारी दी हुई हैं, ठीक है। Then you can also track your sales team performance. Sales team team की परफॉर्मेंस की अगर मैं बात करूं तो आप अपने प्रोडक्ट कितने में सेल करते हैं, आपकी sales team की सैलरी क्या है, और ये सारी की सारी चीज़ों को जब आप सिस्टम में डालते हैं तो उसके हिसाब से आपकी sales team की परफॉर्मेंस ट्रैक होती है। अगर उसने कोई sales की है, जब वो sales team उस पर्टिकुलर sales को सिस्टम में डालेगी तो उसके अकॉर्डिंगली एक परफॉर्मेंस निकल के आएगी कि भाई उसकी सैलरी जस्टिफाई हुई है नहीं हुई है, उसको मैं ओवर पे तो नहीं कर रहा हूँ, तीन महीने से उसकी क्या परफॉर्मेंस है। तो इस तरीके की आप उसकी पूरी परफॉर्मेंस ट्रैक कर सकते हैं। तो सो sales team मैनेज करना बहुत ईजी है। इसके थ्रू आपकी सारी sales में आराम से मैनेज हो जाएगी, आपके leads मैनेज हो जाएंगे, आपके marketing सोर्सेस आप इजीली मैनेज कर सकते हो, आप leads को अच्छे तरीके से कैप्चर कर सकते हो। अब हम बात करते हैं वर्कफ्लो बिल्डर की। वर्कफ्लो बिल्डर मतलब आप अपने फॉलोअप को किस तरीके से क्रिएट कर सकते हो, आप, आप अपने फॉलोअप सीक्वेंसेस को कैसे बना सकते हो। आप एक पर्टिकुलर लीड, लेट से आपके पास एक लैंडिंग पेज है और उस लैंडिंग पेज पे कोई डेटा आ रहा है या कोई लीड आ रही है, तो उस लीड को आप किस किस तरीके से ऑटोमेट कर सकते हो। आपने बहुत सारे लोगों को देखा होगा जो वेबिनार अटेंड करते हैं या जो इस तरीके की वेबिनार रन करते हैं, तो वो सेम मेथड यूज़ करते हैं, that is called workflow builder. तो एक लैंडिंग पेज बनाया, उस लैंडिंग पेज पे एक फॉर्म होगा, उस फॉर्म में आप अपना डेटा डालोगे तो आपके पास व्हाट्सएप पे, ईमेल पे, एसएमएस पे एक नोटिफिकेशन आएगा कि आपका वेबिनार बुक हो गया है, ठीक है। तो इस तरीके के आप भी बहुत सारे you know automation create कर सकते हो इस टूल के थ्रू। लेट से आपको सिर्फ फॉलोअप सिस्टम ही बनाना है। फॉलोअप सिस्टम मतलब अगर आपके पास कोई लीड आया, ओके, तो let's say you got a new lead, so new lead, so new lead के ऊपर हमें आ, ये मैं इसको कुछ ऐसा कर देता हूँ, तो ये मेरा एक फॉलोअप है और ये मेरी न्यू लीड है। अब न्यू लीड के ऊपर आपको ऑटोमेटिक फॉलोअप सीक्वेंस ट्रिगर करना है, ओके।
तो अब आप क्या ट्रिगर करना चाहते हैं? अब आपको डिसाइड करना है कि आपको क्या ट्रिगर करना है और किस चैनल के थ्रू ट्रिगर करना है। तो ये आप इस तरीके से इसके अंदर बना सकते हैं कि भाई मेरे पास कोई न्यू लीड आती है तो पहले मेरा वेलकम मैसेज जाना चाहिए, मेरे को सब कुछ एसएमएस पे ही करना है या मेरे को व्हाट्सएप पे ही करना है, मैं नहीं चाहता कि उसके ऊपर ईमेल जाए, एसएमएस जाए, सिर्फ व्हाट्सएप पे जाए, तो वो भी आप इसके अंदर कर सकते हैं। आप चाहते हैं कि न्यू लीड के ऊपर सिर्फ एसएमएस के थ्रू ही इंगेजमेंट हो, वो भी आप कर सकते हैं, ठीक है। आप चाहते हैं सिर्फ ईमेल ही जाए, तो डिपेंडिंग अपॉन योर इंटरेस्ट आप न्यू लीड के ऊपर फॉलोअप सीक्वेंस डिफरेंट तरीके से ट्रिगर कर सकते हैं। जैसे ये मैंने आप दिखाया कि सिर्फ आपको न्यू लीड आई है और उसके ऊपर सिर्फ आपको एसएमएस ऑटोमेशन करना, वो भी आप कर सकते हैं। मतलब आफ्टर, जैसे कि मैं आपको बताता हूँ, जैसे न्यू लीड सिस्टम में आती है, after one minute welcome welcome message जाना चाहिए, वेलकम मैंने मैसेज जाना चाहिए। After let's say thirty minute एक प्रोडक्ट वीडियो चला गया, ठीक है। After ninety minute, ninety minute payment link you can trigger. After one twenty minute you might send let's say offer और डिस्काउंट। ये सब हम प्री डिफाइन कर सकते हैं सिस्टम के अंदर। एंड जब आप ऑलरेडी इसको प्री डिफाइन कर देंगे और जैसे ही लीड आएगी आपके पास, उसके ऊपर ये सब चीज़ें ट्रिगर होने लगेगी। तो believe me my friend, this is the machine which can generate good revenue for you. You just need to design the system और बस आपको फिर रिलैक्स करना है, आपको सिंपली रिपोर्ट्स पे और डैशबोर्ड पे फोकस करना है, इसके अलावा आपको कुछ नहीं करना है, ठीक है। तो आप वर्कफ्लोज क्रिएट कर सकते हैं और बहुत अच्छी तरीके से लीड को कन्वर्ट कर सकते हैं। ना हम बात करते हैं फॉर्म्स की। इसके अंदर आप अनलिमिटेड फॉर्म्स आप क्रिएट करिए, कोई कोई इशू नहीं है। लेट से आप एक, एक पर्टिकुलर नई सिटी पे जा रहे हैं, आप एक ट्रेड फेयर में जा रहे हैं, वहाँ पे उसके लिए आप एक कस्टम फॉर्म क्रिएट कर सकते हैं। आप इतना पावरफुल टूल है ये कि आप जैसे कि आप एक ट्रेड फेयर में गए हैं, ठीक है, आप ट्रेड फेयर में गए, आपने जैसे सूरत का कोई ट्रेड फेयर बनाया और तो सूरत नाम का आपने एक इंटीग्रेशन क्रिएट किया और उसके हिसाब से आपने यहाँ पर फॉर्म बनाए। तो जैसे कि आप लीड जनरेशन फॉर्म बनाना चाहते हैं कि मैं जैसे ही सूरत में जाता हूँ तो मेरे को वहाँ सूरत से लीड जनरेट करनी है, ओके। अब आपका ट्रेड फेयर में आपका स्टॉल है या आप नेटवर्किंग कर रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, तो आपका अगर स्टॉल है तो आप सिंपली अपने टैबलेट पर वो फॉर्म ओपन करके रख देंगे। जैसी कोई इंक्वायरी आती है, you can simply add the data into the system और आपका जो विजिटर है वो उसके अंदर डेटा ऐड करेगा। होगा क्या, क्योंकि आपने जो इंटीग्रेशन बनाया है और जो marketing का जो आपने सिस्टम क्रिएट करा है, marketing automation जिसको हम बोलते हैं, तो आपने एक सोर्स क्रिएट कर दिया सूरत का। अब जो भी डेटा आ रहा है वो सूरत के सोर्स में ऐड होता जा रहा है, ऐड होता जा रहा है, ऐड होता जा रहा है। तो आपका जब इवेंट ख़त्म होगा और आप जब देखेंगे कि यार मेरे पास सूरत से उस पर्टिकुलर इवेंट से दिन भर में 200 लीड आई है, ठीक है। अब उस लीड को आप ऑलरेडी प्री डिफाइंड ऑटोमेशन के थ्रू इंगेज कर चुके हैं, तो आप ट्रैक कर सकते हैं कि मेरे पास एक पर्टिकुलर सोर्स से कितनी लीड आ रही है। कस्टम क्रिएट कर सकते हैं आप। आपको जैसे फॉर्म्स की अगर हम बात करें तो जैसे कि आपको कोई लीड जनरेशन फॉर्म क्रिएट करना है, अनलिमिटेड लीड जनरेशन फॉर्म आप क्रिएट कर सकते हैं। आपको कोई सपोर्ट फॉर्म क्रिएट करना है, आपको कोई कॉल बैक फॉर्म क्रिएट करना है, आपको कोई न्यू ऑर्डर फॉर्म क्रिएट करना है, आपको कस्टमर के फीडबैक से रिलेटेड कोई फॉर्म्स क्रिएट करने हैं, आपको ऑनबोर्डिंग का कोई फॉर्म क्रिएट करना है, नेटवर्किंग का फॉर्म क्रिएट करना है, आप अनलिमिटेड फॉर्म्स क्रिएट कर सकते हैं, सबको सेपरेटली ट्रैक कर सकते हैं। This is the power of the system, this is the power of the system. Okay, even आप लैंडिंग पेज पर डिफरेंट फॉर्म्स क्रिएट कर सकते हैं। ये नहीं कि प्री डिफाइंड फॉर्म्स ही हैं कुछ लैंडिंग पेजेस पे, वो नहीं, आप अपने हिसाब से लैंडिंग पेज पे फॉर्म्स डिजाइन करके सिंपली कॉपी पेस्ट करना है और उस लैंडिंग पेज पर आपको वो पर्टिकुलर फॉर्म मिल जाएगा। जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ, अगर हम आ, मेरी जो वेबसाइट है संदीप सिंह राजपूत, इस पर हम आते हैं और मैं एक कोई भी वेबिनार पे जाता हूँ और लेट से ये एक sales automation वेबिनार है, आ, नहीं इस पर फॉर्म नहीं है, आ, मैं आपको दूसरा फॉर्म दिखाता हूँ। Okay, so let's go to this real estate webinar. I believe इसमें कोई फॉर्म हमने लगाया है। ओके, तो देखिए यहाँ पर एक जो फॉर्म फॉर्म है, अब ये जो फॉर्म है इसके अंदर सिर्फ मैं नाम, कॉन्टैक्ट नंबर और ईमेल आईडी ले रहा हूँ। ओके, तो ये मेरा जो फॉर्म आ रहा है ये मेरा उठ के इसके अंदर इस पर्टिकुलर सिस्टम के थ्रू ये मैंने फॉर्म क्रिएट करा। मैं आपको और भी दिखाता हूँ। ओके, आप कस्टम फॉर्म अनलिमिटेड क्रिएट कर सकते हैं। जैसे कि ये जो हमारी वेबसाइट है, अब इस वेबसाइट के ऊपर ये आप फॉर्म देख रहे हैं, ये जो फॉर्म देख रहे हैं ये भी कस्टम क्रिएटेड है। ओके, तो यहाँ पे मैंने उसके अंदर कुछ चेकलिस्ट लगा रखी है, तो इसके अकॉर्डिंगली मैं डेटा कैप्चर कर सकता हूँ। तो कहने का मतलब यह है कि आप अनलिमिटेड फॉर्म क्रिएट कर सकते हैं, आप वेबसाइट कॉन्टैक्ट फॉर्म क्रिएट कर सकते हैं, आप लैंडिंग पेज से रिलेटेड फॉर्म क्रिएट कर सकते हैं, आप किसी भी तरीके का फॉर्म क्रिएट कर सकते हैं। अनलिमिटेड फॉर्म आप क्रिएट करिए, कैप्चर करिए, ट्रैक करिए उस पर्टिकुलर फॉर्म को। आप बिलीव मी, आप उस पर्टिकुलर फॉर्म को भी आप ट्रैक कर सकते हैं। ओके, तो इस पर्टिकुलर सिस्टम को अगर आपको देखना है किस तरीके से ये पूरा सिस्टम काम करेगा, एक्चुअल में इसका व्यू क्या है, तो उसके लिए आप हमारी टीम से बात कर सकते हैं। और आई बिलीव आप अगर इसको एक बार यूज़ करेंगे तो फिर आप इसको छोड़ नहीं पाएंगे, क्योंकि this is the power of this particular system. Okay, तो किसी भी तरीके की आपको uh, हमसे या हमारी टीम से आपको बात करनी है तो आप ये फॉर्म फिल कर सकते हैं या इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं। ओके, सो आई होप ये आपको पसंद आया होगा। Thank you.